आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हम अपने flip card pay letter की limit एक click में हम किस तरीके से increase कर सकते हैं वो भी गाइस बिना किसी extra charge के और बिना किसी paperwork के तो आज की वीडियो आप सभी लोग के लिए काफी जादा helpful होने वाली है वीडियो को आप बिना skip की end तक देखते रहिए तो गैस सबसे पहले यहाँ पर हमें अपने flip card app को हमें इस तरीके से open कर लेना है और flip card pay letter का हमारा dashboard इस तरीके से open हो जाएगा और गैस देखिए मुझे यहाँ पर flip card की तरफ से 500 रुपए की pay letter की limit मिली हुई है तो 500 रुपए का हमारा amount show हो रहा है और गैस देखिए flip card ने हमें limit increase करने के लिए एक offer दिया है यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है increase your credit limit to 30,000 valid till 2nd October तो गैस यहाँ पर जो हमारी 500 रुपए की flip card pay letter की जो limit है वो 30,000 रुपए में convert हो जाएगी हमारी limit increase हो जाएगी और गैस देखिए यह जो offer है यह 2 October तक valid है हम यहाँ पर 2 October तक अपनी limit को बढ़ा सकते हैं increase कर सकते हैं अगर हम 2 October तक इसको increase नहीं करेंगे तो यह offer खतम हो जाएगा expire हो जाएगा मतलब हमारे पास अभी पूरे 2 महीने है इस limit को हम increase कर सकते हैं बड़ी आसानी से तो guys देखिए flip card ने अगर आपको भी limit increase करने का offer दिया है तो वो आपको यहाँ पर इस जगाँ पर show होने लगेगा जिस तरीके से मेरे flip card pay letter में यहाँ पर show हो रहा है अगर यह offer आपको यहाँ पर show नहीं होता है तो guys देखिए flip card अप अपने user को limit increase करने का इस तरह का SMS भी send करता है जिसमें लिखा हुआ है good news you are now eligible for a higher credit limit तो यहाँ पर हमारी जो credit limit है वो यहाँ पर higher limit में convert हो जाएगी इसका मतला हमारी जो limit है वो increase हो जाएगी और guys यहाँ पर हम no cost EMI पर shopping कर सकते हैं flip card pay letter से तो guys देखिए अगर आपको भी flip card pay letter की तरफ से इस तरीके का SMS मिला हुआ है तो नीचे की side यहाँ पर हमें एक link दिया गया है इस link पर click करके इस limit को हम increase कर सकते हैं तो guys चलिए अब यहाँ पर हम एक option देखने को मिलेगा increase limit का यहाँ पर हम simple से click कर लेंगे click करने के बाद इस तरीके से यह load लेगा अभी guys यहाँ पर आप जैसे की देख सकते हो हमारी जो flip card pay letter की limit है वो successfully increase हो चुकी है सिर्फ एक click में यहाँ पर लिखा हुआ हुआ हुर है limit increase तो हमारी limit increase हो चुकी है 30,000 रुपए की limit हमारी show हो रही है और guys देखिए जो हमारी flip card की 30,000 रुपए की pay letter की जो हमारी limit है इसमें से 4,000 रुपए का balance हम as a pay letter use कर सकते है इसका मतलब कोई भी हम यहाँ पर bill payment कर सकते है 4,000 रुपए तक की और यहाँ पर 30,000 रुपए का जो balance है इससे हम shopping कर सकते हैं वो भी no cost EMI पर अगर इस pay letter की limit से हम bill payment करना चाहें तो pay nao का हमें यहाँ पर option देखने को मिलेगा यहाँ पर हम click करके कोई भी bill payment यहाँ से हम कर सकते हैं और guys देखिए flip card pay letter की इस limit को अगर हम regular use करते रहेंगे और इसका bill अगर हम time पर pay करते रहेंगे तो हमारे जो credit score है वो भी यहाँ पर improve होता रहता है in case होता है और अगर हमारा credit score अच्छा होता है तो हमें किसी भी एप से pay letter की limit मिल जाती है या किसी भी bank से हमें loan मिल जाता है या फिर किसी भी एप के थुरू हमें loan मिल जाता है अगर हम यहाँ पर click करेंगे तो हमें अपनी कुछ basic detail को fill करना होगा जैसे की pen card number और उसके बाद जितना भी हमें loan मिलना होगा वो हमें मिल जाएगा हमारे bank account में तो guys यहाँ पर साथी साथ flip card pay letter के benefit भी मैं आपको बता देता हूँ अगर हम यहाँ पर कोई भी payment करते हैं या कोई भी अगर हम shopping करते हैं और अगर उस order की हुए product को अगर हम cancel कर देते हैं तो हमें instant refund मिल जाता है तो रंत हमारे flip card pay letter में cancel की हुए product का balance refund आ जाता है और यहाँ पर कोई भी इसका interest नहीं लगता है 30 दिन तक balance को हम use कर सकते हैं एक click में payment हो जाती है और credit score भी हमारा improve हो जाता है और गाईस देखी यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कावी सारे लोग सोच रहा होंगे flip card pay letter के इस balance को हम अपने bank account में कैसे transfer कर सकते हैं वो ही बिना किसी extra charge के तो गाईस देखी यह facility अभी flip card की तरफ से नहीं आई है अगर आगे कभी future में यह facility आती है तो मैं आपको वीडियो के थूँ जरूर बताऊंगा तो गाईस चलिए अब हम आपको बता देते हैं यह जो मेरे flip card pay letter की limit है पांसो से तीस हजार रुपए कैसे बड़ी कैसे increase हुई तो गाईस देखी फिलिप card pay letter की जो मेरी 500 रुपए की limit थी उसको में regular use करता रहा और उसका due balance में due rate से पहले ही pay कर देता था जिससे मेरा credit score improve हुआ और flip card ने हमें limit increase करने का offer दे दिया और आपके सामने मैंने limit को increase करके भी दिखाये live proof के साथ एक click में और गाईस देखी यहाँ पर मैं आपको बता दूँ अगर Amazon pay letter या फिर Paytm, Postpaid या flip card pay letter अगर किसी भी app की तरफ से आपको pay letter की limit मिली हुई है यूज करने के लिए तो आप उसको regular use करते रहिए due balance को आप टाइम पर pay करते रहिए इससे आपका ही credit score better होगा अच्छा होगा, improve होगा और किसी भी app की pay letter की limit आपकी बढ़ सकती है तो बस गाईस यही थी आज़ की वीडियो आप जरो क्लिक कर लेना, thank you